गुड मॉर्निंग शान्ती शान्ती का अनुभव शान्ती जिसे आज हर कोई ढून रहा है लेकिन आखिर सच्ची शान्ती है क्या और उस शान्ती को अनुभव के लिए हम कहां कहां जाते हैं कभी कभी हम सोचते हैं कि कुछ समय पहाडों पर जाने से शान्ती होगी तो सोचने वाली बात है क्या सच में वहां शान्ती है वहां प्रकृति की सुन्दरता है सुन्दर सुन्दर द्रिश्य है पर शायद शान्ती तो वहां भी नहीं है क्यूंकि शान्ती मेरी अपनी है, मेरी अपनी क्रियेशन है शान्ती को ढूनना नहीं है लेकिन जब हमारे संकल्प श्रेष्ट नहीं रहते तो वे शान्ती गुम हो जाती है इसके लिए बाहर नहीं, हम क्या सोच रहे हैं? शायद उसका ध्यान देना है दिन भर में बहुत चैलेंजिस आते हैं छोटे-छोटे सीन आते हैं कभी-कभी कोई हमसे रूटली बोल देता है अगर हम अपनी सोच पर ध्यान दे तो हम उस शान्ती का अनुभव कर सकेंगे हम उस सीन को जो हमें अच्छा नहीं लग रहा जिसमें हम अशान्त हो जाते हैं शायद हम उससे बदल सकते हैं तो हम अपना ध्यान रखेंगे कि मुझे अपने हर रोल को शान्ती से निभाना है और जितना हो सके अपने संकल्पों का ध्यान देना है कि मेरे अंदर क्या चल रहा है और हम में वे शक्ती है कि हम अपने संकल्पों को परिवर्तन कर सकते हैं तो आज हम अपने लिए जिम्मेवारी उठाते हैं सबके लिए हम बहुत जिम्मेवारियां उठाते हैं तो आज ये जिम्मेवारी हमारी अपनी है हमारे अपने लिए है कि हम अपने लिए श्रेश संकल्परचेंगे कि मैं शान्त हूँ और इस शान्ती को बाहर डूनने की जरूरत नहीं ये मेरा ओरिजिनल संसकार है देखते हैं आज अपने को सारे दिल में हम कितने सारे रोल प्ले करेंगे कभी मा का, कभी पिता का, कभी दोस्त का कभी ओफिस में हमारे रोल चेंज हो रहे है पर मेरी शान्ती में फर्क नहीं आ रहा है हम अपनी को देखेंगे, बातें आएंगी लेकिन मुझे अपना ध्यान रखना है मुझे अपनी शान्ती का ध्यान रखना है और अपने आसपास वालों को ये शान्ती का उपहार देना है हम जहां भी जाएंगे ये शान्ती का प्रकाश अपने स्वभाव से फैलाएंगे हमेशा याद रखेंगे शान्ती मेरा स्वधर्म है बस हमें अपने संकल्पों को सही दिशा देनी है और अपनी शान्ती को हर समय अपने में महसूस करना है क्योंकि ये शान्ती मेरी अपनी है ओम शान्ती